दोस्तों एक बग अपनी वाइफ और तीन अंडों के साथ एक घर की चिमनी में रहता था लेकिन क्रिस्मस की रात को उस घर का मालिक चिमनी में आग जलाने की सोचता है जिस वज़े से वो चिमनी में कई सारे कागज रख देता है लेकिन बग सभी कागज को उठा कर घर से बाहर फेक देता है जिसके बद वो आदमी दुबारा आता है और कागज को वहाँ ना देखकर गुस्सा हो जाता है और दुबारा से वहाँ कागज और लकडिया रख देता है लेकिन तबी बग वहाँ से माचस को उठा कर टोयलेट में माचस के तीलियों को गिरा देता है लेकिन उस आदमी को पास एक लाइटर था जिससे वो आग जला ही लेता है जिसके बदबग और उसकी वाइफ अपने एंडो को बचाने के लिए कौन के बॉक्स को उठा लाते हैं और आग के ओपर डाल देते हैं जिससे थोड़ी देर में पापकॉन बनने लगता है और इतना सारा पापकॉन बन जाता है कि आग ही बुझ जाती है और बक्के अंडो की जान बच जाती है